मुझे है यकीन मेरा है तू, मेरे हाथ पर भी लिखा है तू। मुझे है यकीन मेरा है तू, मेरे हाथ पर भी लिखा है तू। तुझे कैसे खुद से जुदा करूं, मेरी रूह में बसा है तू, मेरी रूह में बसा है तू।
किन ख्यालों में खोई हुई हैं बेगम साहिबा?
बस अपने आने वाले कल का एक नक्शा खींच रही थी।
देख लिया ना बेगम साहिबा ने कैसे तुम्हारे और मेरे मुंह पर उल्टे हाथ का तमाचा मारा है। पहले गौर से अपने आप को देखो और फिर मुझे देखो, ये चेहरे कैसे टेढ़े हो चुके हैं।
वफा कहाँ हो तुम?
क्या है मेरा नाम?
वफा।
आपका नाम वफा है?
मेरा नहीं, आपका नाम वफा है।
मैं कहाँ से लाऊं अम्मी?
असरार
मैं कहाँ से?
बेटा, वो दोनों हमेशा के लिए।
नहीं अम्मी, वो दोनों यहीं कहीं आसपास है, अभी वापस आ जाएंगे।
खुद को संभालना होगा बेटा, और ये समझाना होगा कि वो हमारे दरमियान नहीं है।
अम्मी।
वफा जी, आपकी हालत ऐसी नहीं है कि आप चार कदम चल पाए।
क्यों, क्यों नहीं चल पाऊंगी? क्या हो रहा है मेरे साथ? ऐसा क्या हुआ जो आप मुझे यहाँ ले आए?
एक वक्फे के बाद तुम्हारा दीदार नसीब हुआ है। लगता है तुम बहुत ही मसरूफ़ हो चुकी हो।
ये बताओ यहाँ क्यों बुलाया है?
तुम तो ऐसे बर्ताव कर रही हो जैसे मैंने कोई जुर्म किया है। बस दिल चाहा और बुला लिया।
मैं तुम्हें तो नहीं रोक सकती, लेकिन हाँ, अपने आप पर काबू रखो।
नाराज़ क्यों होती हो? इस बार मैंने तुम्हें नेक नीयत से बुलाया है।
दो साल से मेरे पीछे हो, सब कुछ जानने के बावजूद अनजान बनने की कोशिश करते हो। ना मेरी हाँ है ना तुम्हारी ना, फिर इस नीयत का क्या मतलब?
हम एक काम करते हैं, यहाँ नज़दीक ही एक रेस्टोरेंट है, खाते पीते हम एक दूसरे की दिलों की गहराई को नापेंगे।
क्या मैंने कभी अपने दिल की गहराई नापने की इजाज़त दी है तुम्हें?
कभी नहीं।
तो फिर क्यों बार बार अपने दिल को ठेस पहुंचाने की ख्वाहिश करते हो?
जब दो सालों से इस दिल के दर्द को ठेस नहीं पहुंची तो फिर आज इस दिल का दर्द मोल क्यों ले लूं?
नवाज, मैंने हमेशा तुमसे मलाल भरी बातें की हैं, हमेशा तुम्हें बददिली का एहसास दिलाया है, लेकिन तब भी तुम इतना जिंदा दिली से पेश आते हो। मुझे एहसास है कि मैं तुमसे बुरा बर्ताव करती हूँ।
अच्छा है ना सीमा, अगर मेरी जगह कोई और होता तो शायद वो तुम्हारा दिल तोड़ देता।
नवाज, तुम मुझे समझ चुके हो, लेकिन शायद मैं ही तुम्हें ना समझ सकी।
अच्छा है ना, बस हमें सिर्फ अपनी ज़िंदगी के मुस्तकबिल का मंसूबा जानना है।
मैं इसे सोचने के काबिल नहीं हूँ।
मेरी ज़िंदगी का मुस्तकबिल एक खुले मैदान की तरह है जिसमें मैं वहाँ तक दौड़ सकता हूँ, इतना दौड़ सकता हूँ कि मुझे फिर पीछे मुड़कर देखने की ज़रूरत ही नहीं है।
मैं कुछ समझ नहीं पाई।
हमें और तुम्हें अपनी ज़िंदगी में एक फ़ैसला करना है जो हमारा आगे का मुस्तकबिल तय करेगा। वफा की बेवक्त मौत ने असरार को,
हसरार, उसका तो मैं नाम तक नहीं सुनना चाहती।
इसी कड़वे घूंट को तुम्हें पीना है, वरना तुम ज़िंदगी से नाआशना रह जाओगी।
हसरार की असलियत तो मैं जानती हूँ, वो एक फरेबी है। आज उसकी वजह से एक मासूम औरत अपनी जिंदगी से महरूम हो चुकी है।
लेकिन वो खुद को उन दोनों की मौत का जिम्मेदार समझता है, और वो भी पागलपन की हद तक। चाची जी से संभाले नहीं संभल रहा है।
तुम्हारी चाची जी, तुम्हारी चाची जी तो मुझे पसंद करती थी, मेरी दीवानी थी, लेकिन उन्होंने भी मेरे लिए कुछ न करा। उन्होंने भी अपने बेटे और वफा को मेरे आगे तरजीह दी।
बेचारी इस वक्त बहुत परेशान है और अपनी इसी गलती की तलाफी करना चाहती है।
अब उनके पास हवा में हाथ पैर फेंकने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। मैं उनके बारे में कुछ नहीं सोचना चाहती।
मैं भी उनके बारे में कुछ ज़्यादा नहीं कहना चाहता, बस उन्होंने एक बात ऐसी कह दी कि मैं तुम्हें बुलाने से रोक न सका।
आप ही असरार अहमद खान हैं क्या?
जी हाँ, मैं ही हूँ, मगर आपकी बगैर इजाज़त यहाँ मौजूदगी मुझे पसंद नहीं आई।
देखिए जनाब, पुलिस बिल्कुल नहीं चाहती है वो ख्वामखा किसी के घर में और ख़ासकर किसी शरीफ के घर में दाखिल होकर उसे खौफजदा करे, लेकिन मौका की नज़ाकत को देखकर कभी कभी ऐसी गुस्ताखी करनी पड़ती है।
गुस्ताखी नहीं साहब, सीना जोरी कहिए। आप लोग तो मनमानी कर सकते हैं।
क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ?
तशरीफ़ रखिए।
देखिए जनाब, आपकी शरीक हयात की बेवक्त मौत ने आपको काफ़ी गमज़दा कर दिया है, लेकिन इसमें सबसे बड़ी तसल्ली की बात यह है कि गम को गलत करने के लिए ख़ुद को मसरूफ़ रखा जाए।
और आप मेरा गम दूर करने के लिए यहाँ मेरे सर पर सवार हो गए हैं।
देखिए जनाब, आप इसे जो कुछ भी समझे, मैं तो अपना फ़र्ज़ निभा रहा हूँ।
जी नहीं, आप मेरे ज़ख्मों पर नमक पाशी करने आए हैं।
देखिए असरार साहब, आपकी बीवी का हादसा दूसरे शहर में हुआ है और वहाँ की पुलिस ने आपसे पूछताछ करने के लिए कहा है।
मरने वालों का तो नामो निशान नहीं मिला, वहाँ की पुलिस उन्हें ढूंढ नहीं पाई। मैं खुद वहाँ जाकर के उनकी सारी निशानियाँ देखकर आया हूँ, और अब मुझसे ही पूछताछ।
देखिए जनाब, मैं आपके चंद लम्हे लूँगा और मेरे चंद सवालों का आप जवाब देंगे तो आप हर जहमत से दूर रहेंगे।
यही तो पुलिस की हठधर्मी है, एक बेबुनियाद मामले को तूल देकर रहेगी और उसे नाम देगी फ़र्ज का।
अच्छा, आप ये बताइए कि आप हादसे के दौरान कहाँ थे?
दूसरे शहर में था, अपनी कंपनी के काम में मसरूफ़ था।
देखिए जनाब, अगर आपकी बीवी और बेटे घर पे थे तो फिर वो हादसे की जगह पर कब और कैसे पहुंच गए?
कंपनी के काम के सिलसिले में मुझे बाहर जाना था दूसरे शहर में, तो मैं चला गया। और वहाँ पहुँचने के बाद मैंने फ़ोन किया घर पे कि भाई आप लोग भी चले आइए, मेरी बीवी और बच्चे, मतलब उनको लेकर के वो चले गए। अगले दिन उन वहाँ पे आने की उम्मीद थी उनकी, मगर वो पहुँचे नहीं वहाँ पे। फिर मैंने अपनी अम्मी को फ़ोन किया और मैंने उनसे पूछा कि भाई कहाँ है वो, तो उन्होंने मुझे बताया कि वो तो निकल चुके हैं वहाँ से, काफ़ी पहले निकल चुके हैं। अब मैं परेशान हो गया और उसी वक्त मुझे मुझे पता चला कि कहीं कुछ हादसा हुआ है। मैं वहाँ पे गया, मैंने देखा कि वहाँ पे बस गाड़ी टूटी पड़ी है, नंबर प्लेट जो है वो सामने नज़र आ रहा था उस गाड़ी का, और कुछ चीज़ें थी जैसे एक दुपट्टा था मेरी बीवी का। बस ख़त्म हो गया सब कुछ, मेरी दुनिया उजड़ गई।
अब इंस्पेक्टर साहब, अब यही था मेरे पास आपको बताने के लिए। अब अब इसके बाद आप लोग बार बार मेरे पास चले आ रहे हैं पूछताछ करने, तो मैं तो अब क्या कर सकता हूँ।
Meri Rooh Me Basa Hai Tu.
आप मुलाहिजा कर रहे हैं दूरदर्शन की उर्दू खिदमत।
क्या हुआ था मुझे? इतना तो मुझे याद है कि आप मुझे यहाँ ले आए, लेकिन फिर मुझे ऐसे लगा जैसे मैं कहीं और पहुंच गई हूँ, एक अजनबी सी जगह पे, जहाँ पे कुछ अनजान लोग मुझे पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं और मैं।
देखिए, जो कुछ भी आपने देखा उसे भूलने की कोशिश कीजिए और एक खुशगवार और खुशाइंदा वक्त का तसव्वुर करें, ताकि ये बेकार के ख्वाब देखने की नौबत ना आए।
लेकिन इस तरह के ख्वाब का मतलब क्या है जो मेरे दिल और दिमाग पर हावी होते जा रहे हैं?
ऐसा सिर्फ आप ही के साथ नहीं बल्कि बहुत लोगों के साथ होता है, लेकिन एक वक्त के बाद सब लोग धीरे धीरे भूल जाते हैं।
आप डॉक्टर हैं तो मुझसे बेहतर जानते होंगे।
तो फिर आपको एक डॉक्टर की हिदायत पर अमल करना होगा।
दवाइयाँ तो मैं ले रही हूँ, और क्या करना होगा?
दवाइयाँ तो आप इस्तेमाल में ले रही हैं, लेकिन लेकिन एक जहर की तरह।
लेकिन क्या? जहर? आपने ऐसा क्यों कहा?
देखिए, हर दर्द की एक दवा होती है और दवा को बतौर दवा इस्तेमाल ना करने पर उसका असर उल्टा हो जाता है।
न जाने क्यों जहर का नाम सुनते ही मेरे दिमाग में एक सनसनी सी फैल गई थी।
होता है कभी कभी ऐसा। कई पुरानी यादों का सिलसिला हमारे जहन में चल रहा होता है और कोई भूली हुई याद यकायक सर उठाती है और दिलो दिमाग रद्द अमल जाहिर करता है।
एक डॉक्टर होने के नाते आपने मेरी इस कमज़ोरी को बखूबी समझ लिया है।
वैसे एक बात बताइए, ऐसी कौन सी याद थी जो आपको अपने माजी में ले गई?
मुझे तो कुछ भी याद नहीं।
जिसे अपना नाम तक याद नहीं, उसके लिए यादों के दरीचे में झांकना बहुत मुश्किल है। मुमकिन है कि कोई एक याद आपको कोई पता बता दे, किसी शख्स का, घर का, या फिर किसी ऐसी याद का जो आपको माजी तक ले जाए।
माफ़ कीजिएगा, अगर आपकी इजाज़त हो तो दो बातें करना चाहता हूँ।
पुलिस का काम ही है लोगों की खिदमत करना,
अगर मैं दस पाँच मिनट पहले आ जाता तो आप लोगों की बातों में शामिल हो जाता।
उसकी इजाज़त बिल्कुल ही नहीं मिलती। वैसे आप कौन हैं?
मैं असरार का चचेरा भाई हूँ और इस हादसे से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ।
तुम उस हादसे के बारे में कोई और बात जानते हो या कोई और अहम बात?
देखिए, इस हादसे ने असरार की कमर तोड़ कर रख दी है और इस पर आपकी इस तरह की तहकीकात उसके जज्बात को मजरूह करते रहेंगे। इस तरह तो वो अपने होशो हवास खो बैठेगा।
और आप भी उसकी मदद इस तरह कर रहे हैं कि बजाय उसके होशो हवास बहाल करने के उसे उकसा रहे हैं। इस तहकीकात से उसके दिल को तसल्ली होगी, तब कहीं वह जाकर अपनी रोज़मर्रा का काम करेगा।
देखिए इंस्पेक्टर साहब, आपकी पुलिस की तहकीकात किसी भी शरीफ आदमी की दिल शिकनी करती है।
पुलिस को आपने एक मशीन समझ लिया है जो कहीं भी बेकाबू होकर फितना जगा सकती है।
अच्छे अच्छों के होश उड़ाती है आपकी पुलिस की तहकीकात।
ज़रूर उड़ाती है, लेकिन सिर्फ उनके जो वाकई मुजरिम होते हैं।
और जो बेचारा शक के दायरे में आ जाए वो तो बड़ा ही बदनसीब होता है।
अच्छा ये बताओ, असरार साहब बदनसीब हैं या खुशनसीब?
मेरा ये कहना है कि
आपने अभी अभी कहा कि जो आदमी शक के दायरे में आ जाए वो बदनसीब।
अगर आपसे कोई और ख़ास खबर मिल जाए तो?
देखिए, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा है। आपने तो बेकारी मेरी ज़बान पकड़ ली। असरार बेचारा मुसीबत का मारा है, बेहतर यही होगा कि आप उसे बख्श दें।
आप उसके बहुत करीब रहे हैं, आप उसके बारे में ज़रूर कोई ख़ास बात जानते होंगे।
कोई बात हो ना हो, लेकिन पुलिस के सामने अगर कोई कमज़ोर आदमी बहक जाए उसकी तो शामत आ जाएगी और फिर दूसरे की। मुझे तो आप माफ़ ही करें।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस ताउन के लिए, लेकिन मुझे इतना यकीन है कि आप मुझसे दोबारा मिलने की चाहत करेंगे।
नवाज, तुम घर पर हो?
हाँ, और कहाँ जाऊँगा, ज़्यादा से ज़्यादा दफ्तर। वैसे तुम मेरे अब्बू के सामने इस तरह मत आ जाना, नहीं तो सवालों की बारिश होगी।
अपनी ज़बान सही करो, अगर सवालों की बारिश होगी तो जवाब भी देना जानती हूँ। खुदा ना करे कभी तुम्हारे अब्बा का सामना करना पड़े।
वैसे मैं तुम्हारे पास आने ही वाला था। मेरी वो बात तुम्हारे दिलो दिमाग में जगह बना चुकी है या फिर तुमने एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया?
कैसे भूल पाऊंगी कि असरार ने मुझे नामंजूर कर दिया और अब अपनी अम्मी की आड़ में वो मुझे अपनाना चाहता है।
मैं तो इतना ही जानता हूँ, चाची जी ने मेरे जज्बात को परे रखकर तुम्हारा नाम हमारे सामने तजवीज़ कर दिया।
और तुम और तुम्हारे वालिद मेरे जज्बात का मजाक बनते देख खामोश रहे बेगम साहिबा के आगे।
सीमा, तुमने तो मुझे बहुत पहले ही मेरी औकात और मेरी हैसियत का एहसास दिलाया है। ना तुमने मुझे कभी अपनाइयत का एहसास दिया और ना मैं कभी असरार की बराबरी कर सका। शायद ये सब कुछ इसलिए हुआ कि एक दिन ऐसा वक्त आए जब चाची जी तुम्हारे अब्बू के सामने हाथ फैलाएं।
हाथ फैलाने की नौबत तो आ चुकी है, लेकिन तुम्हारी इज्जत को उछाला गया और तुम बर्दाश्त कर लोगे?
इतना आज़मुदा हो चुका हूँ कि इस तमाचे को भी हंसते हुए दूसरे गाल पर सहन कर लूँगा।
तुम्हारा मतलब है पहला तमाचा मैंने मारा था,
मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं है, और वैसे भी तुम्हारे और मेरे बीच में कभी कुछ था ही नहीं। ये तो चाची जी ने बेकार में ही तुम्हारे एक रिश्ते जख्म पर फाहा लगाने की कोशिश की है।
और जख्म भी ऐसे जो अभी तक ताज़ा हैं, रह रहकर टीस उठती है उनमें, कभी नहीं भूल पाऊंगी।
वैसे तुम्हारी मोहब्बत अब नफ़रत में बदल चुकी है। क्या तुम इस नफ़रत की आग को हवा देना चाहोगी या इसे यहीं दबा दोगी?
ठोकर खाकर मुंह के बल गिर पड़ी थी, हाथ थामने वाला भी कोई ना था। और अब जब बुरे वक्त से बाहर आ चुकी हूँ तो क्यों ना वक्त को मुट्ठी में कैद कर कर मैं भी एक तमाशा कर लूं।
तमाशा?
मैं तमाशा बन चुकी थी नवाज, और मुझे तमाशा बनाने वाले अपनी दुनिया सजा रहे थे। अब जब उनकी दुनिया बदल चुकी है तो मुझे मौका मिला है तमाशा दिखाने का।
क्या करना चाहती हो तुम?
एक तमाशा तो ये भी होगा कि तुम्हारी चाची जान भिखारी बनकर मेरे दरवाजे पर आए।
और दूसरा तमाशा तो इससे भी बढ़कर है सीमा।
तुम यही कहना चाहते हो ना कि जो मजाक तुम्हारा बना है उसका भी हिसाब किताब हो जाएगा।
ये तो कुछ भी नहीं है। हादसा दूसरे शहर में हुआ, वहाँ की तहकीकात तो ख़त्म हो चुकी है, लेकिन यहाँ की पुलिस असरार के पीछे पड़ गई है।
अगर पुलिस असरार के पीछे पड़ चुकी है यानी पुलिस को उस पर शक है,
यही तो इंस्पेक्टर भी मुझसे पूछ रहा था।
यानी तुमसे भी पूछताछ की गई
अचानक इंस्पेक्टर का सामना हो गया। अब तहकीकात के बारे में कुछ मालूम कर पाता, इससे पहले तो उसने मुझ पर सवाल दे मारे।
और तुमने फिजूल सा जवाब दे डाला।
अब इतना भी अहमक नहीं हूं मैं, बस किसी तरह अपनी जान छुड़ा ली। वैसे पुलिस की दखलंदाजी बेमानी नहीं है।
क्या तुम भी वही सोच रहे हो जो मैं सोच रही हूँ?
बिल्कुल। देखिए असरार भाई, इस वक्त आफत आप पर टूट पड़ी है और संभलना भी आप ही को है। इस वक्त में मैं या कोई और तसल्ली के दो बोल ही।
दो बोल के लिए बहुत बहुत शुक्रिया भाई।
इस वक्त आप हद से ज़्यादा गमगीन हैं और ऐसे में जो आपके अपने हैं, आपके दर्दमंद हैं, वो आपको इस कैफियत से बाहर निकालना चाहते हैं।
और इस काम के लिए सबसे पहले तुम आ गए हो।
मैं नहीं, चाची जी हैं जो आपकी माँ भी हैं और आपके इस गम में बराबर की हिस्सेदार हैं। जितनी जल्दी आप इस शिकंजे से बाहर निकलेंगे उतना बेहतर होगा, वरना संभलने में कहीं देरी ना हो जाए।
मैं अपनी अम्मी को अच्छी तरह से जानता हूँ, वो मेरा गम समझती हैं, इसलिए न तुम और न कोई और हमारे मामले में दखलंदाजी करे।
तो क्या आप चाहते हैं कि इस मामले में कोई गैर दखल अंदाजी करें?
खैर कौन?
पुलिस
पुलिस बेकार में तहकीकात कर रही है,
बेकार ही सही, पर अगर ये खबर एक बार मुश्तहिर हो गई तो बेकार का नाम होगा।
ऐसा कुछ नहीं होगा।
वो कहा है ना किसी ने, जो बदनाम होंगे तो क्या नाम ना होगा। वक्त कम है और वक्त पर बाइज़्ज़त तलाफ़ी हो जाए तो बेहतर है।
इस बारे में तुम कुछ कहना चाहते हो?
मैं नहीं, चाची जी कुछ कहना चाहती हैं। एक माँ अपने बेटे के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर सकती हैं। इज्जत बचाने के लिए बाग़ैरत लोग अपनी जान की भी परवाह नहीं करते हैं और उन बाग़ैरत लोगों में चाची भी एक हैं।
मेरी रूह में बसा है तू।
आप मुलाहिजा कर रहे हैं दूरदर्शन की उर्दू खिदमात।
अब बताइए वफा जी, यहाँ लाकर मैंने आपको कोई गलती करी या आप पर किसी तरह की कोई ज़बरदस्ती हुई?
इमरान साहब, मुझे यहाँ लाकर आपने एक बहुत खूबसूरत गलती की है। ऐसा लगता है जैसे मैं एक आज़ाद परिंदे की तरह हवा में परवाज़ कर रही हूँ।
ऐसा इसलिए है कि आप अपने आप को एक मेंटल सिचुएशन में कैद कर चुकी थी। अपने जहन पर आपने पाबंदी लगा दी थी।
इतना एहसास तो है मुझे कि मैं एक अंधेरे कुएं में गिरती ही जा रही थी। फिर अचानक किसी ने मेरा हाथ थाम लिया। हाँ, वो आप ही थे। न जाने मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा था।
इस तरह के सवाल अपने जहन से निकाल दें, वरना एक सवाल कई सवालों को पनपने का मौका देंगे। अपने दिल के दरवाजे खोल देंगे तो खुद ब खुद एक नई जिंदगी से रोशनास होंगी।
एक नई दुनिया, कैसी होगी वो दुनिया?
आपके दिल के बहुत करीब आप परवाज कर रही हैं ना? अपनी आंखें बंद करके ये तसव्वुर करें कि आप एक नई दुनिया में पहुंच गई हैं जो आपको तनाव और बोझ से आज़ाद कर देगा। आप एक नए तजुर्बे से दो चार होंगी। वफा जी, कुछ सुना आपने?
वफा जी,
जी जी,
लगता है आपके किसी जहन के गोशे में पुरानी यादों के साए मंडला रहे हैं।
लेकिन मैंने ऐसा कुछ भी महसूस नहीं किया।
आपने अपने आप पर काफ़ी हद तक काबू पा लिया है, लेकिन आपकी जहनी कश्मकश अभी बाकी है।
अगर यही हाल रहा तो मेरे लिए माहौल की खूबसूरती और ताजगी बेमतलब बनकर रह जाएगी।
अगर आप ये कहती कि अभी से माहौल की दिलकशी को आप गले से लगा के रखेंगी तो आपकी अनदेखी कश्मकश पर हावी हो जाती।
जी, आइंदा मैं इसी तरह की कोशिश करूंगी।
कोशिश करने में दिल ही उदास होगा। एक पक्का इरादा कीजिए कि कोशिश कामयाब हो। कहिए, तैयार हैं आप?
जी, मैं तैयार हूँ।
वफा जी, आपके चेहरे पर कश्मकश के आसार हैं। अगर इतने आसान मरहले पर यह हाल है तो किसी सख्त इम्तिहान के वक्त आपका इरादा डगमगा भी सकता है।
अगर आप मेरे हमराह हैं तो कोई भी दीवार हमारे दरमियाँ हायल नहीं होगी।
अपने आप पर भरोसा रखें और कुदरत की रानाइयों पर अपना हक जताकर अपनी ज़िंदगी को मंजिल के जानिब कर दें, ताकि कदम कदम पर जीने का पैगाम मिले, जीने की आरज़ू बढ़े।
पहली बार मेरे वजूद में अमन सुकून का एहसास हो रहा है। मैं कोशिश करूंगी कि इसी तरह का सुकून और मुसर्रत मेरे जहन में बसी रहे।
इतना ही नहीं वफा जी, जिन हालात ने आपके वजूद को तड़पाया है, आपकी रूह को झिंझोड़ा है, उस रूह में वो मोहब्बत बस जाए जिसकी आपको ज़रूरत है। आप कुछ और कहना चाहती हैं?
अगर आप मुझे सिर्फ वफा कहेंगे तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा।